मेरे हाथों से आज एक लाख रुपए का नुकसान हो जाता और मुझे तो बहुत गाली पड़ती है यार। तो पूरे तीन महीने बाद है ना हम लोग जा रहे थे अपनी गाड़ी को देखने और गाड़ी की हालत तो देख लो इतनी गंदी पड़ी थी क्योंकि तीन महीने से ना ये गाड़ी जहाँ की वहाँ की खड़ी की खड़ी ही रह गई। इसके ऊपर इतना धूल मिट्टी मैल बैठ गया था कि क्या ही बताओ यार। देख लो आप लोग गाड़ी की हालत देख के कोई बोलेगा नहीं कि ये हमारी गाड़ी, क्योंकि हम लोग कभी भी गाड़ी को ना इतना गंदा रखते नहीं। गाड़ी में बैठे अंदर बहुत ज़्यादा है ना फंगस फंगस लग गया था हर जगह पे और बहुत ज़्यादा ना स्मेल भी कर रही थी गाड़ी। तो हमने सोचा कि चलो हम लोग लेके जाते हैं इसको और कार वॉश वगैरह करवा लेते, क्लीन करवा लेते। बहुत ज़्यादा गंदा हो पड़ा था। गाड़ी अगर तीन चार महीने ऐसे खड़ी होती है तो क्या आप लोगों की भी ख़राब हो जाती है? अंदर से फंगस क्यों पकड़ता है? अगर आप लोग के पास कुछ सोल्यूशन है ना तो ज़रूर बताना। और इतना धूल देख के गाड़ी पे आपने ऐसा कुछ नहीं किया तो क्या किया, मज़ा आता है ना। किसी के भी गाड़ी पे धूल लगी हो ऐसे नाम लिखने में तो अलग ही फीलिंग आती है। ये सब नौटंकी करने के बाद हम लोग गाड़ी को जैसे बाहर लेकर चले गए ना, इतनी तेज बारिश होने लग गई ना भाई सब, और गाड़ी का सारा धूल अपने आप ही निकलने लग गया। बताओ कहाँ हम कार वॉश करवाते, पैसे खर्च करते, यहाँ पे बारिश ने आके ना हमारी गाड़ी खुद ही वॉश कर दी। ये तो कुदरत की करिश्मा ही बोलो कि जहाँ हमारे पैसे जाते बिना पैसों के फ्री में गाड़ी वॉश हो गई। मजा ही आ गया ये देख के। तो आपकी भी गाड़ी कभी भी ऐसे ना गंदी हो जाए और बारिश होती हो ना तो गाड़ी को निकाल लो, अपने आप वॉश हो जाएगी, मेहनत भी नहीं करना पड़ता। राहुल बाहर निकल के थोड़ा सा हाथ से साफ सफाई किए और गाड़ी ने ना पूरा खुद को अपने आप क्लीन कर लिया। फिर हम लोग को लग गई थी थोड़ी थोड़ी सी भूख, तो हम लोग है ना यहाँ पे कचौरी लिए थे और समोसा लिए थे, क्योंकि मेरा मन है ना कचौरी खाने का बहुत कर रहा था। बारिश के मौसम में ऐसा चटपटा खाने का तो मन करता ही है। राहुल अपना समोसा पर एंजॉय कर रहे थे, मैंने खाया कचौरी। फिर हम लोग थोड़ी देर के लिए ना बाहर खुली हवा में चले गए। ये सी साइड है और यहाँ पे ना काफी अच्छा दृश्य देखने को मिलता है। और इधर मैं चल रही थी, बोली मेरा एक अच्छा सा वीडियो लो, और यहाँ पे गोबर पड़ा था, लेकिन राहुल ने मुझे बताया नहीं, वो चाहते थे कि मेरा पैर इसमें चला जाए, लेकिन मैं बस कुछ इंच की दूरी से बच गई, वरना मेरा पैर तो आज पूरा गोबर गोबर हो गया होता। और ये सब करके राहुल को बड़ा मजा आता है, बोलते गोबर में गिर जाती ना तो और मजा आता। और यहाँ पे देख रहे हो हमारी गाड़ी एकदम सुंदर चमकती हुई नजर आ रही है, क्योंकि बारिश में इसने खुद को अपने आप से धोया है, एकदम फ्री में पैसा वसूल हो गया। मस्त सुंदर सी गाड़ी लग रही थी। फिर हम लोग है ना ऊपर गए घर पे और ना और तेज बारिश हो गई। बारिश तो इतनी हो रही थी आज के दिन की पूछो ही मत। मस्त व्यू एंजॉय कर रहे थे, सोचा कि कोई ऐसे ही गर्मा गर्म पकौड़े और चाय लेके आता ना तो और मजा आ जाता, लेकिन मेरा मूड तो बिल्कुल नहीं था ये सब बनाने का, तो इसलिए मैंने ना जिक्र भी नहीं की। नहीं तो राहुल बोलते जा बना कर ले आ, मजा आ जाएगा खाने में ऐसी बारिश के लिए। फिर हम लोगों को ना बहुत इंपॉर्टेंट काम आ गया था, जिसके वजह से हम लोगों को इतनी घनी बारिश में ना बाहर जाना पड़ा। जैसे ही बाहर निकले ना, बाहर इतनी और तेज बारिश हो गई, तो काम वाम फिनिश करके हम लोग रिटर्न आ रहे थे। तो सोचा चलो एक और राउंड मार लेते। और यहाँ का दृश्य ना बहुत अच्छा है, एकदम पूरा खेत खेत है, प्यारा सा मंदिर है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है और काफ़ी है ना खामोशी भी है। तो मैं बहुत अच्छा अच्छा ना अपने वीडियो ले रही थी, क्योंकि ऐसे मौसम देखो रोज़ रोज़ मिलते हैं नहीं, और इस रोड पे ना ज़्यादा कोई रहता है नहीं, तो मैं ना अच्छे वीडियोज़ ले रही थी और राहुल भी ना मस्ती मजाक कर रहे थे। इतने में ना मैंने जैसे फ़ोन बाहर निकाला ना वीडियो लेने के लिए, राहुल ने अपनी गाड़ी को ऐसे टर्न किया कि मेरा फ़ोन ही यार एक लाख का फ़ोन नीचे गिर जाता, मेरी जान अटक गई। चलो मिलती हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय।